शिमला में हादसों को लेकर सरकार पूरी तरह से सख्त हो गई है। दरअसल आज से गाड़ी चलाने वालों के लिए सीट बेल्ट जरूरी कर दिया गया है। जो कि सीट बेल्ट नहीं लगाएँगे उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। इस तरह सीट बेल्ट की अनिवार्यता को जारी कर दिया गया है। आपको बता दें कि पुलिस ने जारी कर इसके आदेश भी दे दिए हैं और इसे लागू कर दिया गया है। एमबी एक्ट के हवाले के तहत ये जानकारी मिली है, जब सीट बेल्ट नहीं होगी और ऐसे में सीट बेल्ट नहीं लगाने वालों पर पुलिस की नजर भी बनी रहेगी। इसके साथ ही आपको बता दें, आदेश की अवहेलना करने वालों के चालान भी काटे जाएँगे। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए उमेश शर्मा हमारे ब्यूरो चीफ शिमला से लाइव जुड़ चुके हैं। उमेश, आपसे जानना चाहेंगे कि इस तरह सीट बेल्ट नहीं लगाने वालों के चालान काटे जाएँगे, क्या सख्त कार्रवाई की जाएगी इन पर, क्या कुछ नियम लागू किए गए हैं? जी
नहीं तो देखिए, सरकार ने एक बार दोबारा ये फरमान जारी किया है कि शिमला की सड़कों पर जो लोग चलेंगे, जो वाहन चालक चलेंगे, उनको जो सीट बेल्ट है वो बांधना अनिवार्य होगा, वरना आ, कानून की धाराएँ जो एमवी एक्ट की धाराएँ उनके तहत कार्रवाई की जाएगी। लगभग दो दिन पहले ये आदेश जारी किया गया शिमला पुलिस के द्वारा और कल इसको लेके एक बड़ा आंदोलन भी हुआ। जो शिमला की प्रतिबंध सड़कें हैं, प्रतिबंधित जो रोड है, उनमें कल एक बड़ा हंगामा देखने को मिला, जब कानून को जानने वाले वकील सड़कों पर उतर कर पुलिस के इस रवैये के खिलाफ बड़ा प्रदर्शन किया और बालूगंज थाना जो पड़ता, जिला जो अदालत है उसके पास जो बालूगंज थाना पड़ता उसके बाद चक्का जाम भी किया।
जी।
वकीलों का ये कहना था कि सरकार जो आम आदमी है, जो आम गाड़ी चलाने वाले हैं, वाहन चालक है, उनके खिलाफ इस तरह के मनमाने जो फैसले हैं वो नहीं थोप सकती है, लोगों के लोकतंत्र तांत्रिक अधिकारों का हनन नहीं कर सकती है। बड़ी देर हंगामा भी हो रहा होता रहा और चक्का जाम भी किया। आज जानकारी यही ये मिली है कि जो शिमला में कार्यरत जो अधिवक्ता हैं, वकील हैं, वो आज हाई कोर्ट में जुटने वाले हैं और आ, माना ये जा रहा है कि हाई कोर्ट के जो प्रदेश के न्यायाधीश है उनसे मुलाकात कर, करके पूरा जो व्यवस्था है उसके खिलाफ अपना रोष भी जाहिर करेंगे, अपनी बात भी रखेंगे।
जी।
नीतू
जी, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं ये भी सामने आ रहा है कि शिमला हादसों को रोकने के लिए सरकार ने ये सख्त नियम बनाए हैं कि सीट बेल्ट लगाना जरूरी होगा, तो इसके बाद इस तरह से प्रदर्शन करने का क्या कुछ मतलब रह जाता है उमेश?
जी।
नहीं तो देखिए, लोगों का कहना है कि लोगों का ये मानना है कि पहाड़ में पहाड़ में जो सीट बेल्ट है वो सुरक्षा देने की जगह जानलेवा साबित होती है। लोगों के अनुभव ये कहते हैं, लोग ये कहते हैं कि पहाड़ों में जब गाड़ी दुर्घटना होती, दुर्घटनाग्रस्त होती है या किसी कारणवश गाड़ी पहाड़ से नीचे लुढ़कती है तो ऐसी संभावना हमेशा रहती है कि लोग गाड़ी से सीट से निकल के, दरवाजे से निकल के बाहर छूट जाए, सड़क के किनारे छूट जाए तो बचने की संभावना रहती है, लोगों का ये मानना है।
जी। जी।
लेकिन सीट बेल्ट लगाने की स्थिति में लोग उस बचाव का रास्ता लोगों के पास नहीं रहता है। और लोगों का ये भी कहना है कि सरकार जब चाहे इस तरह के फरमान जारी करती है, जब उनका मन करता है इस तरह के मनमाने फैसले थोपे जाते हैं, कोर्ट की आड़ में इस तरह के फैसले थोपे जाते हैं। कोर्ट को लोगों के जनतांत्रिक अधिकारों का भी निर्वहन करना चाहिए। नीतू, लोग काफी नाराज है शिमला में जो ये जो सड़कों पे जो, जो ताबड़तोड़ चलान का सिलसिला शुरू हुआ है, लोगों को काफी दिक्कतें आ रही हैं।
जी।
लोग पहले से ही परेशान हैं, पार्किंग की समस्या नहीं है। जब ये नया फरमान लागू हो जाएगा आज, हालाँकि आज शुरुआत है इसकी, इक्के दुक्के लोग सीट बेल्ट पहने सड़कों पर दिख भी रहे हैं, लेकिन ज्यादातर लोगों का ये मानना है कि पहाड़ में पहले ही जो वाहनों की गति होती है काफी कम होती है, ऐसे में सरकार इस तरह के मनमाने फैसले थोपेगी तो जो वाहन चालक है, आम नागरिक है, उनको परेशानी हो। नहीं तो हमारे साथ एक हाई कोर्ट के एक
जी।
अधिवक्ता भी है, वकील भी है, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे आखिर जो एमवी एक्ट है वो पूरे देश में लागू होता है, शिमला में क्यों लागू नहीं होना चाहिए।
जी।
सुशांत बताएँ, आप हाई कोर्ट में अधिवक्ता है, वकील है, सरकार कहती है, कोर्ट कहता है कि सीट बेल्ट पहनना अनिवार्य है, एमवी एक्ट भी यही कहता है, लेकिन शिमला में क्यों इसके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं?
देखिए, जो हिली एरियाज है वहाँ पर अगर आप एक्सीडेंट का रेशियो देखें तो हेड ऑन कोलिजन्स नहीं होते। जितने एक्सीडेंट होते हैं उसमें गाड़ी जो है वो सड़क से नीचे जाती है। उस केसेस में क्या है, जनरली जो ड्राइवर है और जो साथ में बैठा हुआ को पैसेंजर है वो गाड़ी से छिटक कर बाहर छूट जाते हैं और जिस वजह से उनकी जान बचती है। लेकिन सीट बेल्ट का जो नियम अनिवार्य करने से क्या है, उन दो व्यक्तियों की जो जान बचने का जो चांसेस है वो बिल्कुल मिनिमम हो जाएँगे। वो तो गाड़ी के साथ लास्ट पॉइंट तक जाएँगे। और जहाँ तक जितने भी एक्सीडेंट हुए हैं उसमें गाड़ियों के गाड़ियाँ 500 मीटर 1000 मीटर इतनी लेंथ पे नीचे को जाती हैं तो बचने के चांसेस तो बिल्कुल खत्म हो जाएँगे। वहाँ पर समतल इलाकों में अगर Himachal की बात की जाए तो ये रूल एप्लीकेबल हो सकता है, लेकिन पहाड़ी इलाकों में इस प्रकार का रूल अप्लाई करना तर्कसंगत नहीं है।
आप तो वकील है, आप जानते हैं कानून में ये प्रावधान है, हाई कोर्ट का आदेश है, पुलिस ये कह रही है जिस तरह से कल वकीलों का धरना किया था कि वकीलों ने जिस तरह से सरकार पे और कोर्ट पे, कोर्ट को भी आड़े आते लिया था, क्या आपको लगता है ये समस्या का समाधान हो सकता है?
देखिए, एक चीज समझने की आवश्यकता है, शिमला शहर बना था अंग्रेजों के समय, रूल्स रेगुलेशन वही चल रहे हैं जो अंग्रेजों के समय थे। आप एक चीज समझिए, आईजीएमसी रिस्ट्रिक्टेड रोड पे आपका K N H hospital restricted road की डेफिनेशन के बीच में आता है। कहीं ना कहीं ये चीजें हमें समझनी पड़ेगी कि ये रूल्स एंड रेगुलेशन अब चेंज करने की आवश्यकता है, Shimla पेडेस्ट्रियन एक्ट चेंज करने की आवश्यकता है। जहां तक बात है जिन लोगों की चल रही है वो प्रतिबंधित सड़कों पे भी जा रहे हैं, सील्ड रोड्स पे भी जा रहे हैं, वो चाहे पुलिस प्रशासन की बात की जाए या ऊंचे पदों पे बैठे हुए लोगों की बात की जाए, उनके परिवार के सदस्य भी जा रहे हैं। लेकिन एक व्यक्ति जो Shimla शहर में जेन्युइन तरीके से रहता है वो अपने कार्यालय नहीं जा सकता, क्योंकि उसके ऊपर इतनी रिस्ट्रिक्शन है कि वो अपनी गाड़ी लेकर उन सड़कों पे नहीं जा सकता। आज आवश्यकता यह है कि इन रूल्स की को चेंज किया जाए और कहीं ना कहीं ढील दी जाए, जो सड़कें पॉसिबल हो सके उनको वन वे चला दीजिए। क्या आवश्यक है कि एक वो व्यक्ति जिसकी गाड़ी का नंबर एक नंबर है, दो नंबर है, तीन नंबर है, वही सील्ड और रिस्ट्रिक्टेड रोड पे चल सकता है? आम आदमी भी तो इन सड़कों को इस्तेमाल कर सकता है। और अल्टीमेटली क्या होगा, अगर आप सील्ड और रिस्ट्रिक्टेड रोड्स को कहीं ना कहीं खोलेंगे तो जो छोटी संकरी सड़कें हमारी Shimla शहर की है उसमें कहीं ना कहीं ट्रैफिक की जो प्रॉब्लम है उससे हमारे को निवारण मिलेगा।
Shimla अंग्रेजियत के कानून अब भी चल रहे हैं, ब्रितानिया हुकूमत के कानून अब भी चल रहे हैं। Indian and dogs are not not allowed ये लिखा होता था Shimla की सड़कों पे। आज भी यही देखा जा रहा है कि बहुत सारी सड़कें Shimla में ऐसी है जो प्रिविलेज रोड है, जहां सिर्फ वीआईपी माननीय जा सकते हैं, परमिट होल्डर जा सकते हैं। आपको क्या लगता है आज वक्त आ गया है जब शहर में इतनी कंजेशन है, इतने सैलानी, इतनी पहले से गाड़ियां मौजूद है, स्कूल अस्पताल जाने वाले आम नागरिकों को, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को दिक्कत ना आए, तो क्या लगता है कि आज वक्त आ गया है कि जो पेडेस्ट्रियन एक्ट है उसमें बदलाव किया जाए, Shimla की जो प्रतिबंधित सड़कें हैं, जो माननीय की सड़कें हैं, उनको खोल के आम जनता के लिए वन वे किया जाए, कोई सॉल्यूशन निकाला जाए?
देखिए, डेफिनेटली अगर आप Shimla की बात करते हैं, सील्ड रोड्स है, आप सील्ड रोड में एक तरफ की मूवमेंट दे दीजिए, क्या होगा, जो मेन रोड का कंजेशन है वो खत्म हो जाएगा। तो आवश्यकता तो यही है कि आप पेडेस्ट्रियन रोड को की जो डेफिनेशन है उसमें सील्ड और रिस्ट्रिक्टेड रोड इनमें कहीं ना कहीं कैटेगराइजेशन करें और आवश्यकता के अनुसार जो जेन्युइन लोग हैं उनको आप परमिट दीजिए। परमिट देने पर आप बोथ वे एंट्री कर दीजिए, लेकिन एक साइड तो वन वे तो कम से कम आम आदमी को भी चलने दीजिए। क्या सिर्फ उन्हीं लोगों का अधिकार है जो प्रिविलेज लोग हैं वो इन सड़कों पर चले? वकीलों की अगर आप बात करें, जो पिछले कल धरना था वो सिर्फ इसीलिए था कि एक आम आदमी को तो भुगतना पड़ रहा है, लेकिन वो रसूखदार लोग अपने परिवार के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपनी बीवियों के लिए साथ उन रोडों पे जा सकते हैं। अकेले उनके परिवार के लोग जाते हैं, अकेले उनके परिवार के सदस्य जाते हैं। यहां तक तो कई पॉइंट्स पे यह भी देखने को आया कि उनके कुत्ते उन गाड़ियों में जा रहे हैं।
देखिए नीतू, आप देख सकते हैं जनता का गुस्सा है, वकील है वो कहते हैं एमवी की धाराएं अपनी तरफ सही है, लेकिन Shimla जैसे शहर में जहां ज्यादातर मार्ग प्रतिबंधित है, अब भी ब्रितानिया हुकूमत के कानून बदस्तूर जारी है।
जी। जी।
देश में आज़ादी आ गई है, लेकिन जो बरतानिया हुकूमत के समय के जो कानून है Shimla में आज भी वही लागू है। ज्यादातर सड़कें ऐसी है जो प्रतिबंधित है। आम शहरी की बात छोड़े, जो Shimla दूर दराज इलाकों से देश के दुनिया के दूर इलाकों से शिमला घूमने की चाह से लोग आते हैं, वो किस तरह से मुश्किल हालात में माल रोड और रिज की सैर करने पहुंचते हैं, आप उनसे पूछिए। तो वक्त आज लोग कहते हैं बदलाव का वक्त है, जब शहर में कंजेशन बहुत बढ़ गई है, शहर में ट्रैफिक व्यवस्था चरमरा गई है, पार्किंग की समस्या नहीं है, तो ऐसी समस्याओं के समाधान के लिए सरकार जिस तरह से इस तरह से जो कानून थोप रही है वो कहीं गलत दिखाई देता है, वो कहीं अतर्क संगत दिखाई देता है।
जी।
लोग ये कह रहे हैं, जैसे आपने सुना एक अधिवक्ता थे हाई कोर्ट के, उनका कहना है कि वकील कानून की धाराओं को समझते हैं, कानून की विवेचना को समझते हैं, लेकिन जिस तरह से सरकार पुलिस लोगों के अधिकारों का हनन कर रही है वो कहीं ना कहीं गलत है। आज वक्त आ गया है कि शिमला में अंग्रेजों के बनाए हुए कानून में सुधार किया जाए, जो माननीय कि जो प्रिविलेज रोड है उनको आम जनता के लिए खोला जाए।
जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। फिलहाल देखना होगा कि क्या वकीलों के इन मांगों पर गौर किया जाता है या नहीं, ये आने वाला समय बताएगा। लेकिन आपको बता दें, अब शिमला में आदेशों की अवहेलना करने वालों के चालान काटे जाएंगे जो सीट बेल्ट नहीं लगाएंगे। शिमला में हादसों को लेकर सरकार सख्त दिखाई दे रही है।